नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज जो हम कहानी देखने वाले हैं वो एक सच्ची कहानी है। ये जिनकी कहानी है वो है डॉक्टर प्रमोद जैन जी। बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने मतलब कुछ पास्ट लाइफ रिग्रेशन के या फिर आत्मलोक से रिलेटेड किताबें जो है वो अपनी मतलब हिंदी में करने के लिए इन्होंने ट्रांसलेट करने के लिए बहुत मदद की है। तो एक बहुत बड़े लेखक है ये। एक बार वो ये कहते हैं कि जब उन्होंने अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन एक जगह पे जाकर किया था, सामूहिक पास्ट लाइफ रिग्रेशन था वो, उस जीवन में, उस पास्ट लाइफ रिग्रेशन में उन्होंने अपने आप को एक तकरीबन ढाई सौ से तीन सौ साल पहला वो जन्म था और उस जीवन में उनका नाम था डैनियल। और जब उन्होंने देखा कि ये कहाँ का जन्म था तो उन्होंने कहा है कि वो ग्रीस ग्रीस जो देश है वहाँ का वो जीवन था। और उस जीवन में उनके साथ आखिर में एक ऐसी घटना हुई थी। वो ये कहते हैं कि उन्होंने अपने आप को एक शिप में, एक बहुत बड़े जहाज़ में देखा और वो आखिरी पल ऐसा था कि उस जहाज़ में वो खड़े हैं और अचानक उनको दिखा कि दो काले कपड़े पहने हुए इंसान उनके करीब आए और उन दोनों ने दोस्तों इन पर फायरिंग चालू की और इनको गोली मारकर मार डाला। डैनियल ये कहते हैं कि वो मतलब उनकी जान ही चली गई थी और उनकी आत्मा जो थी वो शरीर से अलग हो गई थी। डैनियल ये कहते हैं कि मुझे अपने मौत का ज़रा भी दुख नहीं था, मुझे बस दुख इस बात इस बात का था कि मेरी बेटी और मेरी वाइफ भी उस शिप में थी और अब उनका क्या होगा, इसके लिए वो बहुत ही ज़्यादा डर रहे थे। लेकिन कुछ देर के बाद दोस्तों उन लोगों ने उनको भी मार डाला, मतलब उनकी बेटी और पत्नी को भी मार डाला। तो इस तरीके से बहुत ही दुखद वो जीवन था। डैनियल ये कहते हैं कि जब वो इस दुनिया से चले गए, मेरी पत्नी और मेरी बेटी, मुझे बहुत दुख हुआ, लेकिन ये भी लगा कि मतलब उनके साथ और भी कुछ बुरा नहीं हुआ, इसका कहीं ना कहीं समाधान मिला और कहीं ना कहीं हम तीनों कहीं ना कहीं मतलब मुक्त हो गए थे उस जीवन से। इसलिए डैनियल ये कहते हैं कि उसके बाद उनको पहले जैसे दुख लग रहा था कि जैसे उनका क्या होगा, वो अब थोड़ा सा उनका कम हो गया। और उसके बाद डैनियल ये कहते हैं कि मुझे लेने के लिए कुछ आत्माएँ आई थी और उन आत्माओं ने, डैनियल ने खुद ने कहा है कि तकरीबन सौ हज़ार मतलब मील, सौ हज़ार मील ऐसे ऊपर बहुत ही ज़्यादा ऐसे मतलब इतने दूर वो कहीं कहीं ना कहीं उनको लेकर गए। और बाद में डैनियल को ये पता चला उस वक्त, मतलब प्रमोद जैन जी को, उनको ये पता चला कि वो जहाँ पर उनको लाए हैं, वो जो आत्माएँ उनको लेने के लिए आई थी, वो जहाँ पर उनको लाई थी वही आत्मलोक है, वही स्पिरिट वर्ल्ड है। तो इस तरीके से डैनियल ये कहते हैं कि जो आत्मलोक था वो बहुत ही सुंदर था। बाद में उनके साथ आत्मलोक में क्या हुआ उसके बारे में उन्होंने नहीं बताया, लेकिन पास्ट लाइफ रिग्रेशन में उनको इतना दिखा कि इस तरीके से उस जीवन में उनकी जान चली गई थी और कोई ना कोई आत्माएं उनको लेने के लिए आई थी और वो उनको आत्मलोक में लेकर गई। तो ये जो कहानी है वो हमें ये सिखाती है कि जैसे हम बहुत बार कभी-कभी एक दूसरे को लेकर डरते हैं, तो आप ज़रा भी चिंता मत करना, हम सब कहीं ना कहीं एक ही जगह पे जाने वाले हैं, कोई जल्दी जाएगा, कोई बाद में जाएगा, इस तरीके से है, तो हमें चिंता नहीं करनी चाहिए। दूसरा ये कि इस पृथ्वी के माया में बहुत बार हम अटक जाते हैं, जैसे ये मेरा, वो मेरा, मेरा घर है, इस तरीके से हमें नहीं सोचना चाहिए। जो हमारा असली का घर है वो आत्मलोक का घर है और जिस तरीके से हम अपने कर्म करेंगे उतना ही सुंदर वहाँ का हमारा घर होगा। तो इस तरीके से हमें ज़रा भी चिंता नहीं करनी चाहिए दोस्तों। जो हमारा वास्तविक घर है वो हमें अपने पृथ्वी के कर्मों से, अच्छे कर्मों से बनाना है। वो जितना हमारे कर्म अच्छे होंगे वैसे ही वो बहुत ही अच्छे से वहाँ पर हम रह सकते हैं एक आत्मा के स्वरूप में दोस्तों।
तो दोस्तों, हम अपनी अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उनको इस विषय की किताबें और जानकारी भेजी जाएगी। इसके साथ साथ जो लोग पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपिस्ट के पास नहीं जा सकते, अगर वो घर पे अभ्यास कर सके, इस वजह से उनको पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भी भेजी जाएगी। और इसके साथ साथ ध्यान में एकाग्रता बढ़ाने के लिए कुल मिलाकर पाँच ऑडियोज़ भी उनको भेजी जाएंगी। तो जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उनको यह सारी चीज़ें उनके ईमेल पर या फिर व्हाट्सएप पर भेजी जाएंगी। अगर आपको इस संस्था के साथ जुड़ना है तो कृपया इस नंबर पर व्हाट्सएप करें।